तो दोस्तों आज हम लोग अपने पिछले टॉपिक जो कि DIGESTION हमने शुरू किया था, जिसमें हमने फूड के बारे में जाना था, उसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे। और आज का टॉपिक है DIGESTION. जो भी हम खाते हैं वो उसी तरीके से यूज़ हो जाए तो DIGESTION की ज़रूरत ही ना पड़े, लेकिन हमें तो DIGESTION करना पड़ता है, तो इस शब्द को जानना भी हमारा फ़र्ज बनता है। तो पहला शब्द जो हम पढ़ेंगे कि ये एक मैकेनिकल और बायोकेमिकल प्रोसेस है। दोनों शब्द एक साथ लिखे हुए हैं, एंड लिखा हुआ है और नहीं लिखा हुआ है, यानी कि दोनों का होना ज़रूरी है। अगर मैकेनिकली हो रहा है तो वो शरीर के अंदर होना चाहिए, बायोकेमिकली भी होना चाहिए। यहाँ पे मैकेनिकली मैकेनिकली का मतलब है कि जैसे कि आप रोटी को तोड़ रहे हैं, तो अगर आप अपने हाथों से रोटी को तोड़ रहे हैं उसको तो हम DIGESTION नहीं कहेंगे। अगर वो टूटना हमारे शरीर के अंदर हो रहा है तो हम उसे DIGESTION कहते हैं। हाँ, उस रोटी को तोड़ने के लिए हम कुछ केमिकल रिएक्शन भी कराते हैं उस पर, लेकिन केमिकल रिएक्शन अगर वो टेस्ट ट्यूब के अंदर हो तो उसे हम DIGESTION नहीं कहेंगे, उसे हमारे शरीर के अंदर होना पड़ेगा। इसीलिए हमने यहाँ शब्द इस्तेमाल किया बायोकेमिकल। तो यहाँ पे हमें एक डेफिनेशन मिल गई कि digestion is a mechanical and biochemical process. अब बात होती है यहाँ पे कि चलिए मैकेनिकल और बायोकेमिकल प्रोसेस तो है, लेकिन मुद्दे की बात ये उठती है कि इसको जो तोड़ा जाता है वो क्यों तोड़ा जाता है और कब तक तोड़ा जाएगा। तोड़ा इसलिए जाता है क्योंकि कॉम्प्लेक्स फूड पाया जाता है तो उसे तोड़ने की मजबूरी है। लेकिन अगर उसे तोड़ते भी हैं, ब्रेक करते भी हैं, तो उसे कब तक तोड़ें, तो उसे तब तक तोड़ें जब तक वो एब्जॉर्ब होने लायक ना हो जाए। उसे हम तब तक तोड़ते रहते हैं जब तक वो एब्जॉर्ब होने ना लग जाए, यानी कि सिंपल और एब्जॉर्बेबल फॉर्म में ना हो जाए। तो यहाँ पे हमें एक और डेफिनेशन मिल गई कि digestion is a mechanical and biochemical process which by which it can be absorbed into its simple form. अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में हो जाए जिससे कि वो एब्जॉर्ब हो पाए, उसी को हम DIGESTION कहते हैं। हालांकि ये शरीर के बाहर होगा तो उसे हम DIGESTION नहीं कहेंगे, चाहे वो मैकेनिकली हो चाहे वो केमिकली हो। शरीर के अंदर होता है, इनसाइड अ लिविंग सेल होता है, इसीलिए हम यहाँ पे बायोकेमिकल का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम इसे भी ऐड ऑन कर सकते हैं कि it is a mechanical and biochemical process which break the complex food to its simple form that it can be absorbed inside a living cell. Inside a living cell, एक लिविंग सेल के अंदर की बात हो रही है। अगर हम किसी टेस्ट ट्यूब में ये प्रोसेस करेंगे तो उसे हम DIGESTION नहीं कहेंगे। तो यहाँ पे तो हम समझ लिए कि DIGESTION क्या होता है, लेकिन बात यहाँ पे ये उठती है कि DIGESTION की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, हमें खाने को पचाने का ज़रूरत पड़ा ही तो क्यों। तो उसके बारे में भी जान लेते हैं कि DIGESTION की ज़रूरत हमें पड़ी क्यों। तो why we need digestion, digestion हमें क्यों करने की ज़रूरत पड़ी। दरअसल हम जो भी फूड जो भी फूड इनटेक करते हैं नेचर के से, हम जो भी खाना अपने अंदर ले जाते हैं उसे हम उस फॉर्म में एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, और एब्जॉर्ब नहीं कर सकते तो यूटिलाइज भी नहीं कर सकते, यानी कि उसका यूज़ भी नहीं कर सकते। नेचर में एक आपका कंपोनेंट पाया जाता है स्टार्च, जो कि कार्बोहाइड्रेट का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन हम उसे उस फॉर्म में नहीं एब्जॉर्ब कर सकते।
तो हमें उसे उसके सिंपलेस्ट फॉर्म में बदलना पड़ता है जिससे कि हम उसे एब्जॉर्ब कर पाएँ और उसे यूटिलाइज कर पाएँ। तो इस वजह से हमें DIGESTION की ज़रूरत पड़ी। हालांकि इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि जितनी भी चीज़ें हम नेचर से ले रहे हैं, जितनी भी चीज़ें हम इनटेक कर रहे हैं, सबको पचाने की ज़रूरत है, सबको डाइजेस्ट करने की ज़रूरत है। कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि जैसा हम लेते हैं वैसे ही वो यूज़ हो जाती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं विटामिन, यहाँ पे एक शब्द आया विटामिन मिनरल वाटर। अब विटामिन मिनरल वाटर जैसे जिस फॉर्म में हम लेते हैं उसी फॉर्म में रहता है, उसको डाइजेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन डाइजेस्ट करने की ज़रूरत अगर नहीं पड़ती है, then don't need digestion. इसका मतलब ये नहीं है कि माउथ से खाएंगे और एनस और रेक्टम के माध्यम से वो निकल जाएगा, तो नहीं, इनका यूज़ होता है, बस ये इस फॉर्म में है, जिस फॉर्म में हम इसे लेते हैं उसी फॉर्म में हम इसे यूज भी कर सकते हैं, इसलिए इन्हें DIGESTION की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हम स्टार्च के जगह पे हम डायरेक्ट ग्लूकोज भी लेने लगें, डायरेक्ट ग्लूकोज भी लेने लगें तो हमें DIGESTION की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि आपका ग्लूकॉन डी, अगर आप ग्लूकॉन डी डायरेक्ट पीते हैं तो वहाँ पे हमें DIGESTION की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, हम उसे डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेंगे और यूटिलाइज कर लेंगे। अगर आप खाने में अमीनो एसिड खाते हैं, खाने में अमीनो एसिड खा अमीनो एसिड की बात कर रहा हूँ, प्रोटीन की नहीं। खाने में अगर आप अमीनो एसिड ले रहे हैं तो वहाँ भी हमें DIGESTION की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम उसे डायरेक्ट यूज़ कर लेंगे। लेकिन हाँ, प्रोटीन खा रहे हैं अगर तो उसे तोड़ के अमीनो एसिड में बदलना पड़ेगा, तभी हम उसे यूज़ कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। अगले सेशन का इंतज़ार करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।